नमस्ते, प्रणाम, हार्दिक अभिनंदन। आप सुन रहे हैं Sootji Boley. इस वाचक कन्या का नाम इशिता है और आज के एपिसोड का नाम है Mahadevi Mahatmayam. तो आज की कथा में ऋषि मुनियों ने सूत जी से पूछा कि सूत जी, सृष्टि को किसने बनाया है? जो परब्रह्म परमात्मा है वो निराकार है या साकार है, कृपया करके हमको बताओ। तो सूत जी कहते हैं कि ऋषियों, आज मैं तुम्हें देवी भागवत का बहुत ही सुंदर प्रसंग सुनाता हूँ। तो ब्रह्मा जी ने एक बार विष्णु भगवान को ध्यान मग्न हुए देखा। उनको बहुत क्यूरियोसिटी होती है, वो उनसे जाकर कहते हैं कि प्रभु, सब लोग आपके ध्यान में मग्न रहते हैं, आप किसके ध्यान में विलीन हैं? तो प्रभु अपने बचपन की एक स्टोरी सुनाते हैं। हाँ, मुझे पता है लोग इस बात पर बहुत विवाद करते हैं कि जो नारायण है उनका बचपन का स्वरूप कैसे हो सकता है, और देवी भागवत पुराण तो अठारह पुराणों में आता भी नहीं है, तो हम कैसे मान लें कि ये सही है? और क्या तुम्हें पता है कि Ved Vyas जी ने ये पुराण लिखा ही नहीं है, तुम्हारे पास क्या प्रूफ है? अरे तो भाई साहब, देवता समान मनुष्यों, मुझको ये बताओ कि आपके पास ये प्रूफ है कि उनने ये पुराण नहीं लिखा है? तो जब तक आप प्रूफ ना ला सको कि उनने ये पुराण नहीं लिखा है, तो आप मुझसे मत मांगो कि उनने ये पुराण लिखा है। तो विष्णु भगवान को देवी ने अपने योग निद्रा रूप में वश में कर रखा था, और उसी टाइम ड्यूरेशन में विष्णु भगवान के कान से जो ईयर वैक्स निकला ना, उससे मधु और कैटभ का जन्म हुआ। मधु कैटभ इतना हैविक क्रिएट करते हैं, ब्रह्मा जी को परेशान करते हैं, सब कुछ उथल पुथल करके रख देते हैं। तो ब्रह्मा जी भागे भागे अपने कमल से उतर कर आते हैं कि प्रभु इनने तो मुझे परेशान कर रखा है, पर प्रभु उठ के दे ही नहीं रहे थे। तो ब्रह्मा जी बहुत सोच विचार करने के बाद देवी की स्तुति करते हैं कि देवी, आपने तो क्या क्या नहीं किया है, आप मुझे बताओ कि अब मैं क्या करूं। तो योग निद्रा देवी विष्णु जी में से निकल कर आसमान में स्थित हो जाती है। तो विष्णु जी हड़बड़ा कर उठते हैं, वो देखते हैं कि क्या हुआ, क्या हुआ, कैसे। तो ब्रह्मा जी उनको थोड़ा सा कैचअप करते हैं और विष्णु जी देवी की माया से उनके साथ हेल्प लेकर मधु और कैटभ का वध करते हैं। अब हरि तो यहाँ थे ही, पीछे पीछे हर भी आ गए। तो देवी ने ब्रह्मा विष्णु महेश भगवान को बोला कि अब ये दानव आपको परेशान नहीं करेंगे, आप चार प्रकार की प्रजाओं का अपनी विभूतियों से सृजन करो और इस सृष्टि को बनाओ। अब वो चार टाइप की प्रजा क्या थी? पहली थी अंडज, ऐसे प्राणी जिनका जन्म एक अंडे से होता है। दूसरी थी पिंडज, ऐसे प्राणी जिनका जन्म अपनी माँ के वूम्ब में होता है। तीसरी थी स्वेदज, ऐसे प्राणी जिनका जन्म मल मूत्र और पसीने से होता है। और चौथी थी उद्भिज, ऐसे प्राणी जो कि पृथ्वी से उत्पन्न होते हैं। पर ब्रह्मा विष्णु महेश ने देवी की तरफ देखकर कहा कि देवी, आप हमें कह तो रही हैं कि हम सृष्टि बनाएं और ये प्रजाएं बनाएं, पर हम अपने आप को शक्तिहीन मानते हैं ये सब करने के लिए। हमें लगता नहीं है कि हमारे अंदर वो शक्ति है कि हम इन प्रजाओं को बना पाएंगे और सृष्टि का रचन कर पाएंगे। तो योग निद्रा देवी शायद से एंटिसिपेट कर रही थी, तो हंसते हुए है ना वो एक विमान बुलाती हैं और ब्रह्मा विष्णु महेश को कहती हैं कि आप इस विमान में चढ़ जाओ और आपको आपके सारे आंसर मिल जाएंगे। अब जैसे ही ब्रह्मा विष्णु महेश भगवान उस विमान पर बैठते हैं और उससे नज़ारे देखते हैं तो वो इतने चौंक जाते हैं कि भाई हम तो समुद्र में रह रहे थे, ये ज़मीन कहाँ से आ गई। तो जो पहली जगह पर वो उस विमान से पहुंचते हैं वहां पर वो एक देवतुल्य राजा को देखते हैं और माता भगवती को उनके साथ देखते हैं। वो इतने सुंदर लग रहे होते हैं इतने बड़े महल में। उनके दर्शन करने के बाद वो दूसरी जगह जाते हैं जहां पर उनको कामधेनु गाय और ऐरावत हाथी मिलते हैं। उनके साथ वहां पे बहुत सुंदर अप्सराएं नृत्य कर रही होती हैं और गायन कर रही होती हैं और उनके साथ साथ विद्याधर वहां पे रमण कर रहे होते हैं और सत्संग कर रहे होते हैं। जब वो तीसरी जगह पर जाते हैं तो ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जी को देखकर बहुत है ना कंफ्यूज हो जाते हैं कि अगर ये ब्रह्मा जी हैं तो ये कौन है और अगर ये ब्रह्मा जी हैं तो ये कौन है। ब्रह्मा जी के साथ वहाँ चार वेद अपने मूर्त रूप में अंगों सहित उनके पास थे और जैसे ही वो आगे बढ़ते हैं तो वो कैलाश पर्वत जैसी जगह देखते हैं। वहां से बहुत सारी ध्वनि, मृदंग और वीणा की आवाज़ आने लगती है। तो जैसे ही वो देखते हैं वहां पे उन्हें दर्शन होते हैं पांच मुख वाले शिवजी के, जिनके दस हाथ होते हैं, उनके साथ गजानन गणेश भगवान होते हैं, षडानन कार्तिकेय भगवान होते हैं और शिवजी के साथ उनकी मातृकाएं होती हैं। उनके दर्शन करने के बाद वो और कंफ्यूज हो जाते हैं, पर फिर भी वो कहते हैं चलो आगे चलते हैं। आगे जाके वो एक समुद्र के बीच में एक बहुत बड़ा महल देखते हैं जिसमें से निकलते हैं हमारे प्यारे विष्णु भगवान। और उनको देखकर तो ये इतने ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, यहाँ पे चल क्या रहा है, हम यहाँ बैठे हैं पर वहाँ क्या हो रहा है। तो वो विमान विष्णु जी के दर्शन करवा कर उन तीनों को लेकर जाता है उस समुद्र के तट पर और उस समुद्र के तट पर उनको मिलता है एक बहुत बड़ा महल। अब काफ़ी लोग हमसे कहते हैं कि पुराण सिर्फ स्टोरीज के लिए नहीं होते, you have to read between the lines. तो आप अगर गौर से सुनो तो ब्रह्मा विष्णु महेश भगवान की जो ये जर्नी थी वो और कुछ भी नहीं, एक मनुष्य की आध्यात्मिक जर्नी को रिप्रेजेंट करता है। आप ये सोचो कि भगवान की प्रेजेंस से आप बचपन में पहली बार प्रॉबेबली एक मंदिर में परिचित हुए थे। वहाँ पे भगवान एक कपल रूप में बैठे होते हैं, चाहे वो मर्यादा पुरुषोत्तम राजा राम और सीता मैया हो, चाहे वो राधा कृष्ण हो, चाहे वो महादेव और माता पार्वती हो। वो एक राजा और रानी के रूप में स्थित होते हैं, जो कि था हमारे ब्रह्मा विष्णु महेश भगवान की जर्नी का पहला डेस्टिनेशन।
दूसरे डेस्टिनेशन में आप ये सोचो कि जब आप भगवान में विलीन होते जाते हो तो आपको आसपास के पशु पक्षियों में भी भगवान दिखने लगते हैं। आपकी आत्मा को एक अलग टाइप की खुशी मिलती है जब आप स्ट्रीट डॉग्स को, गायों को खाना खिलाते हो। उसके साथ साथ आप फिर जब वैदिक रूप से पूजा पाठ करनी शुरू करते हो तो आपको भगवान के सत्संग में, भगवान के स्मरण में बहुत खुशी होती है। प्रॉबेबली भजन चलने लगेगा तो आप नाचने भी लगोगे। तो वो था हमारे भगवान का दूसरा डेस्टिनेशन उस विमान पर बैठकर। जब आप सत्संग पूजा करते हो तो आपके मन में एक थॉट आता है कि मैं जानूं कि आदि शक्ति अपने अलग अलग रूपों में कहकर क्या गई है। तो आप वेद पढ़ते हैं, पुराण पढ़ते हैं, उपनिषद पढ़ते हैं और आदि शक्ति की टीचिंग्स को है ना एब्जॉर्ब करने की कोशिश करते हैं, उससे परिचित होते हैं। तो जब आप उससे परिचित होते हैं, जो कि उनका तीसरा डेस्टिनेशन था, तो आपको ये समझ में आता है कि आत्मज्ञान के अलावा है ना कुछ भी नहीं है। पहले आपको अपने अंदर का ज्ञान समझना पड़ेगा और उसके बाद कुछ समझने की ज़रूरत नहीं है, सब समझ आ जाएगा। तो जब चौथी डेस्टिनेशन पे वो पहुँचे थे, मैंने आपको कहा था कि उन्होंने पांच मुंह वाले शिवजी देखे। ये पांच मुंह और कुछ भी नहीं, पांच टाइप के कृत्य को रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि होते हैं सृष्टि, संहार, स्थिति, विग्रह और अनुग्रह। और जो उनके दस भुजाएं होती हैं वो अपनी बॉडी की दस वायु को रिप्रेजेंट करती हैं, जो कि होती हैं प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान, नाग, कूर्म, कृकल, देवदत्त और धनंजय। उसके बाद गजानन भगवान को तो आप सभी जानते हो कि वो हमें स्थिरता देते हैं। बिना स्थिरता के आत्मज्ञान की तरफ जाने का सोचना भी पॉसिबल नहीं होता। षडानन भगवान, कार्तिकेय भगवान अपने छह सरों के साथ छह टाइप के ह्यूमन इमोशंस को रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि होते हैं डर, गुस्सा, सरप्राइज, घृणा, खुशी और सैडनेस। अब जब इंसान अपने इमोशंस पे काबू पा लेता है तो आत्मज्ञान पाने के लिए वो एक कदम और आगे बढ़ जाता है। जो मातृकाएं होती हैं वो हमारी बॉडी की सात धातुओं को रिप्रेजेंट करती हैं, जो कि होती है रस, रक्त, मज्जा, मेद, मांस, अस्थि और शुक्र। और अगर अष्ट मातृकाएं होती हैं तो वो अष्ट वसुओं को रिप्रेजेंट करती हैं। जब इंसान अपनी पूरे शरीर पर अपना काबू कर लेता है और समझ लेता है कि आत्मज्ञान क्या होता है, जब उसका अपने अंदर के ब्रह्म से साक्षात्कार होता है, तब वो परमात्मा में मिलता है, जो कि था उनका नेक्स्ट डेस्टिनेशन, जहां पर वो भगवान विष्णु से मिले थे। तो उनकी आत्मा परमात्मा के में जाकर विलीन हो जाती है। पर वो आखिर का डेस्टिनेशन जहां पर उन्होंने तट पर वो महल देखा, वो क्या था? तो देवी भागवत में आदि पराशक्ति कहती हैं कि जब संपूर्ण सृष्टि में प्रलय आ जाती है तो सब कुछ मेरे अंदर एक लिंग रूप में विहार करता है जब तक फिर से सृष्टि नहीं बनती।
तो ब्रह्मा विष्णु महेश का उस तट पर पहुंचना एक फाइनल डेस्टिनेशन को रिप्रेजेंट करता है कि सब कुछ ही आदि पराशक्ति में समाविष्ट हो गया और तब आदि शक्ति ना तो स्त्रीलिंग होती है, ना पुल्लिंग होती है, ना नपुंसक होती है, वो बस एक शक्ति होती है। और सृष्टि के बनने के बाद जब बुद्धि बनती है वही एक भेद क्रिएट करती है, क्योंकि हमेशा क्रिएशन के लिए दो की ज़रूरत होती है। तो वो उनको स्त्रीलिंग देती है, वहाँ से उन शक्ति जाती है शक्तिमान में, फिर वो पुल्लिंग बनते हैं और ऐसे सृष्टि का निर्माण शुरू होता है। तो जब ब्रह्मा विष्णु महेश भगवान उस तट पर पहुंचकर आदि पराशक्ति जगदम्बिका माता भुवनेश्वरी के दर्शन करते हैं तो वो उनके महल में एंटर करते हैं और जैसे ही वो एंटर करते हैं वैसे ही उन तीनों के लिंग बदल जाते हैं और वो स्त्रीलिंग हो जाते हैं। तो वो बहुत कंफ्यूज्ड होके धीरे धीरे करके आगे बढ़ते हैं। अब जैसे ही वो माता भुवनेश्वरी के पास, जगदम्बिका के पास, आदि पराशक्ति के पास पहुंचते हैं तो उनमें से एक थोड़ा सा ना ऐसे कोनी सा करता है कि नीचे देखो। तो जब नीचे देखते हैं तो माता के पैर के नाखूनों में उनको अलग-अलग यूनिवर्स दिखते हैं। किसी यूनिवर्स में ब्रह्मा जी क्रिएट कर रहे हैं, किसी में विष्णु डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, किसी में महादेव सृजन कर रहे हैं। सब एक दूसरे के काम साइमल्टेनियसली अलग-अलग यूनिवर्स में चल रहे हैं और वो सब उनके पैरों के नाखून में दिख रहा है। तो ब्रह्मा जी अपने हाथ जोड़कर कहते हैं कि देवी, मुझे लगा था कि हम सब कुछ करने में सक्षम हैं, पर ये देखने के बाद तो मुझे कुछ भी नहीं पता। आप मुझे बताओ कि आप कौन हो और क्या हो, प्लीज़ मुझको समझाओ। तो देवी कहती है कि परब्रह्म में ही मैं हूँ और मुझ में ही परब्रह्म है। अगर जो इंसान अपने आत्मज्ञान को पाकर ये समझ जाए कि हम दोनों अलग नहीं है, सेम है, उसको मुक्ति मिल जाती है। अब आप खुद सोचो कि जो इंसान दुर्बल होता है, अपने शत्रु से पराजित हो जाता है, गिर जाता है, चोट खाकर कुछ हो जाता है उसको कैसे भी, तो कोई भी उसको कृष्णहीन, शिवहीन, रुद्रहीन, विष्णुहीन नहीं कहता, उसको सब शक्तिहीन कहते हैं। इंटरेस्टिंग राइट? तो जब वो देवी के पैर के नाखूनों में मल्टीपल यूनिवर्स देख रहे होते हैं तो देवी उनको उनकी शक्तियों से परिचित करवाती है और उनसे कहती है कि कभी भूल कर भी इन शक्तियों को त्यागना मत, इनका तिरस्कार मत करना। जो ब्रह्मा के अंदर रिसाइड करेंगी वो है महासरस्वती, विष्णु के अंदर रहेंगी महालक्ष्मी और शिवजी के अंदर रहेंगी महाकाली। ये तीनों आपकी शक्तियां हैं और इनसे ही आप सृष्टि की रचना करोगे और अलग-अलग प्रजाओं को बनाओगे। अब आप हमारे पॉडकास्ट तक पहुंचे हैं तो आप अपना पर्सनल अध्ययन भी करते ही होंगे, तो आपको ये बात पता होगी कि रजस और तमस गुण को कंट्रोल करने के लिए हमेशा सत्व गुण को ही एंटर करना पड़ता है।
वैसे ही जब ब्रह्मा जी को महासरस्वती मिली जो कि रजोगुण से संपन्न थी, और विष्णु भगवान को महालक्ष्मी मिली जो कि सतोगुण से संपन्न थी, और महादेव को महाकाली मिली जो कि तमस गुण से संपन्न थी, तो आदि पराशक्ति कहती हैं कि सतोगुण से संपन्न होने की वजह से विष्णु भगवान हमेशा सर्वश्रेष्ठ रहेंगे। पर विष्णु और शिव एक ही हैं, जो भी उनमें भेद करेगा वो नर्कगामी होता है। तो आप प्लीज़ इस बात में मत लड़ा करो कि विष्णु भगवान का जो संप्रदाय है वो ज़्यादा बड़ा है या फिर ये पुराण उनको ज़्यादा ग्लोरीफाई कर रहे हैं, ऐसा क्यों वैसा क्यों। दोनों सेम ही है। आदि पराशक्ति खुद कहती है कि दोनों एक दूसरे के ही पार्ट हैं और वो दोनों ही इक्वल हैं। तो ये सृष्टि का रचन क्यों हुआ? हम क्या आदि पराशक्ति को उनके निराकार रूप में नहीं पूज सकते थे? ऐसा क्यों हुआ कि इतने सारे भगवान हैं, इतने अवतार हैं? इसका आंसर ये है कि आप ये देखिए कि आप अपनी भूख और प्यास को देख नहीं सकते, सिर्फ महसूस कर सकते हो। पर जब आपको बहुत भूख लग रही हो और आप किसी रैंडम फूड डिलीवरिंग साइट पर जाकर फोटोज़ देखने लगो, तो आपकी भूख मिट जाएगी क्या उससे? नहीं मिटेगी ना। आपको साकार खाना चाहिए जो आप अपने हाथ से पकड़ कर निवाला तोड़ कर अपने मुंह में रखो, चबाओ और संतुष्ट महसूस करो। वैसे ही आदि पराशक्ति निराकार रूप में है, पर आपका जो दुख दर्द पीड़ा है जो आप पग पग पर अपनी ज़िंदगी में महसूस करते हो वो भी निराकार है। आप सिर्फ उसे महसूस ही करते रहोगे, कभी देख नहीं पाओगे। तो आदि पराशक्ति अपने निराकार रूप से निकलकर साकार रूप रखती हैं और वो आपके निराकार अंदर के दुखों का विदारण करती हैं, ताकि आप उनको देख सको कि भगवान हैं, भगवान ये रहे, भगवान का मंदिर है, मैं वहाँ जाके पूजा करूँगा, मेरे को संतुष्टि मिलेगी, मैं शिवलिंग पर पानी चढ़ाऊंगा तो मेरे को अंदर से बहुत सुकून मिलेगा। भगवान ने आपके निराकार इमोशंस को साधने के लिए साकार रूप रखे हैं। तो इतने अलग-अलग रूप क्यों? भगवान सिर्फ एक क्यों नहीं हो सकते थे अगर साकार रूप में? तो बाबा आप ये समझिए कि मनुष्य सिर्फ एक प्रकार का नहीं होता, अलग-अलग इंद्रियां, तीन गुण, धातुएं मिलकर उस मनुष्य को बनाती हैं। मनुष्य की प्रकृति कभी भी एक नहीं रह सकती, कहीं ना कहीं point five, point two percent वो डिफर करेगा ही करेगा। तो हर मनुष्य हमारे सनातन धर्म में अपनी प्रकृति के हिसाब से किसी भी भगवान को बहुत प्यार से कोरिलेट जिससे वो करे ना, चूज कर सकता है। अगर कोई कृष्ण भगवान से अपने आप को कोरिलेट करे तो वो उनकी पूजा करना शुरू कर दे, कोई शिवजी से कोरिलेट करे तो उनकी पूजा। तो हमारा सनातन धर्म इतना बेस्ट है ना कि हर किसी को स्पेस देता है ग्रो करने के लिए अपनी खुद की प्रकृति के हिसाब से। अब महासरस्वती, महालक्ष्मी, महाकाली के क्या गुण हैं और उन्होंने आगे सृष्टि की रचना करने में कैसे हेल्प करी ब्रह्मा विष्णु महेश भगवान की, वो हम जानेंगे आगे। आज के लिए बस इतना ही। May the Shakti be with.